नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Dharm lok चैनल पर। अब कुछ दिन बचे हुए हैं दीपावली के त्योहार में। दीपावली और धनतेरस में क्या खरीद करके लाना चाहिए जिससे हमारे अध्यात्म उन्नति हो, हमारे खाली झोली भर जाए, अर्थात हमारे जो दिनहीनता है वह दूर होकर के हमारे गरीबी मिटते हुए हम नजदीक से अपने अमीरी को देखे हैं और हम धन वैभव से परिपूर्ण बने हैं। वीडियो को ध्यान से देखना। दीपावली का त्योहार पांच पर्वों का अनूठा त्योहार माना जाता है। इसमें धनतेरस, नरक चतुर्दशी, Diwali, गोवर्धन पूजा और यम द्वितीया मनाए जाते हैं। यम द्वितीया को भाई दूज के नाम से भी जानते हैं। तो Diwali की रात्रि में कई प्रकार की आप सभी दर्शकों को जरूर पता होगा। तंत्र मंत्र से मां लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते हैं। इसके बारे में मैं एक वीडियो भी बना दूंगा। आप जो है इससे सुखी, समृद्ध और धन लाभ की कामना कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे सामग्री हैं जिसे आप अपने घर में खरीद करके लाते हैं तो यह आपके घर में अन्न, धन एवं सुख समृद्धि की बढ़ोतरी करता है और हो सके तो इसे धनतेरस के दिन खरीदना चाहिए। माता लक्ष्मी की पूजन पर्व दीपावली के दो दिन पहले धनतेरस का त्योहार मनाए जाते हैं। इसे धन्वंतरी त्रयोदशी भी कहते हैं और इस दिन जो वेद धन्वंतरी हैं, कुबेर जी महाराज है, हम इनकी पूजा अर्चना करते हैं जो धन्वंतरी हैं। इसे वैद्य कहा जाता है। अब इसे वेद क्यों कहा जाता है? क्योंकि समुद्र मंथन से अमृत को लेकर के धन्वंतरी उत्पन्न हुए थे और जितने भी देवताओं के रोगी होते हैं, देवताओं को जितने भी परेशानियां होती हैं, बीमारी होती है, सबको ठीक करने वाला धन्वंतरी महाराज होते हैं। इस दिन कुबेर जी महाराज, माता लक्ष्मी इन सबको खुश करने के लिए सोने या चांदी से बनी हुई बर्तन खरीद सकते हैं। इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि हमें घर में त्रयोदशी अर्थात धनतेरस के दिन क्या खरीद करके लाना चाहिए, दीपावली के दिन क्या खरीद करके लाना चाहिए जिससे हमारे अध्यात्म उन्नति हो। वीडियो ध्यान से देखना है।
केवल आपके पास पैसे नहीं हैं तो दो रुपए की यह चीज खरीद करके ले आना, आपकी खाली झोली भर जाएंगे। इस वीडियो में मैं आप लोगों को सारी जानकारी विस्तार से बताऊंगा। वीडियो को ध्यान से देखना। अगर वीडियो आज के छोड़ कर के चले गए आधे बीच में तो बिल्कुल ही मित्रों आपको बाद में चलकर के काफी पछतावा होगा, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी हमारे गरीबी को मिटाते हैं। इस प्रकार की जानकारी बहुत ही कीमती होते हैं। अगर आप भी माता लक्ष्मी को काफी मानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखना। मैं जो लाने की सामग्री बताऊंगा आप इसे या तो धनतेरस के दिन खरीद करके लाए या फिर दीपावली दिन खरीद करके लाए। दोनों दिन काफी शुभ होता है। मैं जो सामग्री बताऊंगा ये बहुत ही कम सस्ते में मिल जाएंगे और कुछ सामग्री मैं आप लोगों को आने वाली एक और इसका पार्ट बना करके फ्री में बताऊंगा। जड़ी बूटी के बारे में बताऊंगा। आप सभी दर्शकों को बताया हूं जड़ी बूटी भी काफी पावर होती है। धन दौलत को चुंबक की तरह खींचने का काम करते हैं। सर्वप्रथम इस वीडियो में जानते हैं कि धनतेरस से पहले हमें क्या नहीं करना चाहिए या फिर दीपावली के पहले हमें कौन से कार्य को करने से रुक जाना चाहिए। तो सर्वप्रथम आप इस बात का विशेष ध्यान रखना, फटा हुआ कैलेंडर अपने घर में मत लगाना। फटा हुआ जो कैलेंडर होता है समय का सूचक होता है। कभी भी खराब समय को अपने घर में नहीं रखना चाहिए। अगर आप खराब समय को अपने घर में रखेंगे, बंद घड़ी को अपने घर में रखेंगे तो यह आपके आध्यात्मिक उन्नति में बाधा उत्पन्न करेंगे, अवरोध पैदा करेंगे। आपकी कभी फिर अध्यात्म उन्नति नहीं हो पाएंगे। बिल्कुल आप जिस भी कार्य को छुएंगे उस कार्य में आपको असफलता मिलना शुरू हो जाएंगे। और देखिए, जो कैलेंडर होते हैं इस दरवाजे के आगे या पीछे कभी भी भूल करके मत टांगना। इससे व्यक्ति के जीवन में काफी बुरा असर पड़ता है। कैलेंडर कभी भी पीछे माह पर मत रखना। जैसे कि अभी अक्टूबर चल रहे हैं तो आपने सितंबर माह को रख करके रखे हैं तो इसमें आपको काफी समस्याओं को झेलना सकता है। अब समय से एक महीना पीछे चल रहे हैं।
दोस्तों, आप माने या न माने, लेकिन मां लक्ष्मी धनतेरस के दिन और दीपावली के दिन प्रत्येक मनुष्य के द्वार में जरूर आती है और ऐसा कहा गया हमारे धर्मशास्त्रों में जिस घर में अगर कूड़े हो, कचरे हो, उनके घर के बाहर में कूड़े हो, कचरे हो, ऐसे घर में मां लक्ष्मी कभी भी प्रवेश नहीं करती। जिस घर में साफ सफाई हो, घर का वातावरण शुद्ध हो, ऐसे ही स्थान पर मां लक्ष्मी स्वतः ही खींचे चली आती है। ऐसे घर में बिना पूछे ही प्रवेश कर जाती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में मां लक्ष्मी प्रवेश कर जाएं, तो घर के बाहर कूड़े कचरे एवं किसी भी प्रकार का गंदगी चीजों को ना रखें। और यह भी कहा जाता है, जिस घर के बाहर गंदगी चीज हो या फिर जिस घर के अंदर में कूड़े हो, कचरे को, ऐसे घर में मां लक्ष्मी की बजाय उनकी बहन दरिद्रता प्रवेश कर जाती है। जिस घर में दरिद्रता प्रवेश कर जाए, ऐसे घर में केवल दुख एवं तकलीफ आता है, क्योंकि दरिद्रता के साथ में दुख में तकलीफ चलती है। मां लक्ष्मी के पीछे पीछे सुख संपत्ति वैभव रहती है और दरिद्र के साथ में दुख तकलीफ आती है। तो आप सभी दर्शकों को जरूर पता होगा, जो व्यक्ति दरिद्र होते हैं, ऐसे व्यक्ति घर में दुख और तकलीफ ज्यादा होती है। मकड़ी का जाला हो घर में, इसे बिल्कुल ही हटा देना चाहिए। टूटा फूटा आपके घर में कुछ सामग्री, इसे भी आप बिल्कुल ही हटा दीजिए। घर में हो सके तो धनतेरस के एक दिन पहले गंगाजल का छिड़काव जरूर कर देना चाहिए। ऐसा माना गया है, गंगाजल का एक बूंद पापों का शमन करने वाला कह गए हैं, घर को पवित्र करने वाला कहे गए हैं, स्थान को पवित्र करने वाला कहे गए हैं। जिस घर में गंगाजल का अगर छिड़काव किया जाए तो वह घर तीर्थ के जैसा पवित्र हो जाता है। उस घर में कभी भी फिर दरिद्रता प्रवेश नहीं करती। उस घर में दुख तकलीफ नहीं आती, क्योंकि उस घर में साक्षात गंगाजल का छिड़काव करने के बाद नारायण प्रवेश कर जाते हैं। जिस घर में प्रभु नारायण हो, उस घर में मां लक्ष्मी स्वतः खिंचे चले आते हैं। इसके बाद हो सके तो आप जो है पवित्र धुएं अपने घर में जरूर दिखाना। पवित्र धुएं में जैसे कि कच्ची धूप होती है, आप इनकी धुआं दिखा सकते हैं।
बहुत सारे अच्छे अच्छे सामग्री आती है, लोबान आती है। मां लक्ष्मी को आकर्षित करने वाला भी इनके धुएं दिखा सकते हैं। चलिए अब इस वीडियो में जानते हैं कि दीपावली में हमें कौन सी सामग्री को खरीद करके लाना चाहिए जिससे हमारे अध्यात्म उन्नति हो, हमारे दिनहीन एवं गरीबी मिटे। वीडियो को ध्यान से देखना। अभी तक कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी नहीं लिखे हैं तो जय मां लक्ष्मी जरूर लिख देना। पहले सामग्री है मिट्टी की सुराही। दीपावली के दिन मिट्टी की एक सुराही जरूर खरीद करके लाना चाहिए। ध्यान से सुनना और इसे खरीद करके लाने के बाद घर की उत्तर दिशा में पानी भर करके आपको रखना है। यह धनतेरस के दिन करते हैं तो यह फिर सोने पर सुहागे हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर में कभी भी पैसों की कमी नहीं होती। आप सुराही की जगह घड़े भी ले सकते हैं। अगर आपको प्राप्त न हो लेकिन आपको इसे उत्तर दिशा में रखना है, ऐसा माना गया है। उत्तर दिशा देवताओं की दिशा होता है और मिट्टी की कोई भी पात्र में पानी डालकर के उत्तर दिशा में रखते हैं तो यह पानी देवताओं को प्राप्त होता है। मां लक्ष्मी की कृपा से इसमें कमल जैसा सुगंध आने लगते हैं। मां लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश कर जाती हैं। इसके पीछे भी एक कारण है। प्राचीन समय में एक ब्राह्मणी थी जो कि बहुत ही दीनहीन एवं निर्धन थी। किसी गुरु ने बताया कि मिट्टी की सुराही आप उत्तर दिशा में अपने घर में रखना शुरू कर दें और यह उपाय को करने के कुछ दिनों के बाद उनकी गरीबी मिट गई, निर्धनता समाप्त हो गई। कहा जाता है जिस घर में मिट्टी की सुराही रखा जाए उस घर में कभी भी दुख एवं तकलीफ नहीं आती। लेकिन रखने का एक नियम है, इसे कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए। हमेशा गले तक इसके पानी भर के रखना चाहिए और इसे उत्तर दिशा में रखना चाहिए। आप चाहते हो तो दक्षिणावर्ती शंख है, ये घर में खरीद करके ला सकते हैं। दक्षिणावर्ती शंख के फायदा बता दूं तो दक्षिणावर्ती शंख से ध्यान से सुनना। अगर आपके घर में भगवान शालिग्राम की फोटो है या फिर मां लक्ष्मी का तांबे से बना या फिर पीतल से बना कोई मूर्ति है तो इसे स्नान कराकर के शंख से आपको स्नान कराना है। दूध से स्नान कराते हैं तो इसे अति उत्तम माना जाता है। गंगाजल से भी करा सकते हैं, सादे पानी से करा सकते हैं।
इसके बच्चे हुए जो पानी के छींटे पूरे घर में मारते हैं तो आपके घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती है। यह भी कहा जाता है। दक्षिणावर्ती शंख घर में स्थापित करके रखने से, इनके नित्य पूजा पाठ करने से घर में कभी भी दरिद्रता नहीं आती, गरीबी नहीं आती। आप चाहें तो कमलगट्टे भी घर में खरीद करके ला सकते हैं। दो रुपए की कमलगट्टे गरीबी मिटा सकते हैं क्योंकि मां लक्ष्मी को आकर्षित करता है। जिस प्रकार चुंबक जो होता है यह लोहे को अपनी तरफ खींचने का काम करता है, उसी प्रकार जो यह कमलगट्टे हैं मां लक्ष्मी को आकर्षित करता है। यह कमल का बीज होता है। कमल पुष्प में मां लक्ष्मी स्वतः ही विराजित होती हैं। कोई भी आप जो है धार्मिक किताब घर में खरीद करके ला सकते हैं। इसे भी बहुत ही पवित्र माना जाता है और यह जो दिन होता है ना धनतेरस, यह भगवान धन्वंतरी का दिन होता है, इसलिए इस दिन औषधि खरीद करके लाना चाहिए। मैं कई बार बता चुका हूं कि स्वास्थ्य से बढ़कर की कोई धन नहीं होता। तो अगर इस दिन जैसे कि शंकर जटा है या फिर बच्च होता है, कुछ जो अच्छे अच्छे जड़ी बूटियां होती हैं, यह घर में खरीद करके ला करके स्थापित करते हैं तो यकीनन मानिए इस प्रकार की जो जड़ी बूटी होती है जागृत हो जाती है जब तक कि फिर आपके घर में रहेंगे। आपके घर को रोग दोष एवं बड़े बड़े बीमारी से बचा करके रखते हैं और स्वास्थ्य से बढ़कर की कोई बड़ा धन नहीं होता। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके घर परिवार में किसी भी प्रकार का कोई बीमारी ना हो, आप निरोग रहे, तो बिल्कुल ही धनतेरस के दिन या फिर दीपावली के दिन आप जो है कोई भी औषधि अपने घर में खरीद करके ला सकते हैं। उसी क्रम में जैसे कि मैं आप लोगों को बता चुका हूं, शंकर जटा है, यदि आप चाहते हो तो काला बच हैं, घोट बच होते हैं, ये सब ला सकते हैं। सारे नाम की औषधि होती है वो ला सकते हैं। धनतेरस के दिन घर में झाड़ू खरीद करके जरूर लाना चाहिए, इससे घर के नकारात्मक ऊर्जा बाहर चली जाती है। धनतेरस के दिन अगर आप झाड़ू खरीद करके लाते हैं तो इस दिन जो घर से नकारात्मक शक्ति होती है वह बाहर चली जाती है और हो सके तो इस दिन मेंढक की मूर्ति जरूर घर में खरीद करके लाना चाहिए। इसके पीछे मैं एक कारण भी बताता हूं, ध्यान से सुनना। अधिकतर लोग यह मानते हैं कि मेंढक जब शोर करती है तभी बारिश होती है। मेंढक की बहुत जगह पर आज भी जैसे कि राजस्थान वाले ही स्थान हैं, यहाँ पर इनकी पूजा करते हैं। कौन कौन राजस्थान से है हमें कमेंट में जरूर बताना और आपके यहाँ इसकी पूजा होता है कि नहीं बिल्कुल ही बताना। बहुत जगह इसकी पूजा होती है। इसे मांडू शास्त्र में धन का चाबी कहा गया है। मंडूक शास्त्र जो है इसमें इसे धन का चाबी बताया गया है। माना जाता है कि घर में मेंढक की मूर्ति रखने से धन की बारिश होती है, यानी कि चारों ओर से धन आने लगता है। तो हो सके तो दीपावली है या फिर धनतेरस के दिन मेंढक से बने हुए मूर्ति जरूर लाना चाहिए। मेंढक की मूर्ति इसलिए मार्केट में बहुत ही अत्यधिक बिकते हैं क्योंकि मेंढक की शोरगुल करने से ही बारिश होती है और यह धन की भी बारिश कराने का काम करते हैं। मां लक्ष्मी को खींचते हैं, आकर्षित करते हैं। आप चाहते हो तो अपने घर में पिरामिड भी ला सकते हैं। माना जाता है कि पिरामिड घर में रखने से धातु से बना। आपको पिरामिड लाना है। कोई भी धातु से बने आप अपने सामर्थ्य अनुसार पिरामिड ला सकते हैं तो इससे घर के वास्तु ठीक रहता है। सकारात्मक ऊर्जा बढ़ाने के लिए घर में पिरामिड अवश्य रखना चाहिए। ऐसा भी माना जाता है कि जिस घर में पिरामिड किसी भी धातु का होता है, जैसे कि पीतल है, तांबा है, कांच है, उस घर में वैसा ही प्रभाव रहता है। पिरामिड को घर में ऐसे हिस्से में रखें जहां सब लोग एक साथ बैठता हो। इससे धन आने का मार्ग तेजी से बढ़ता है और घर के जितने भी लोग आपस में बैठते हैं, जिस स्थान पर वहां पर आपसी प्रेम जी बढ़ाने का काम करते हैं। अगर आपसी शत्रुता हो वह भी मिटा देते हैं। आपसी दुश्मनी को, मनमुटाव को समाप्त कर सबके प्रति प्रेम भाव को बढ़ाते हैं। और एक हमने खुद इसकी रिजल्ट देखे हैं पिरामिड के बारे में कि जहां पर आप सभी लोग बैठे हैं वहां पर सिद्ध पिरामिड रखते हैं। पूजा पाठ करने के बाद आप रखते हैं तो सिद्ध हो जाते हैं, तो सिद्ध पिरामिड रखते हैं तो सोचने समझने की क्षमता होती तीव्र हो जाती है। लड़ाई झगड़े को घर में रोकते हैं, घर के वातावरण को शुद्ध रखते हैं। आप चाहते तो कछुआ भी घर में खरीद करके ला सकते। धनतेरस या दीपावली के दिन कछुआ भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है और इसे घर में रखने से लक्ष्मी स्वयं ही दौड़ी चली आती है। मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूं कि धन देने का अधिकार मां लक्ष्मी को है, लेकिन धन बांटने का अधिकार प्रभु नारायण को है, भगवान श्री हरि विष्णु को है।
किसके कर्मों में किसको कितना धन देना है, यह भगवान विष्णु जी निर्णय लेते हैं। तो कछुआ घर में रखने से भगवान विष्णु जी का कच्छप अवतार माना जाता है, भगवान विष्णु जी का स्वरूप माना जाता है। तो उस घर में मां लक्ष्मी दौड़ी चली आती। तांबे या पीतल का कछुआ घर में रखना अति शुभ माना जाता है। इसे लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। आप चाहते हो तो भगवान वास्तुदेव का मूर्ति रख सकते हैं। समस्त संसार वास्तु पर आधारित है। आप सभी दर्शकों को जरूर पता है, वास्तुदेव का मूर्ति रखने से घर का वास्तु ठीक रहता है। अगर आपके घर का वास्तु मजबूत हो तो ऐसे घर के लोग लाखों नहीं करोड़ों कमाना शुरू कर देते हैं। ऐसे घर के लोगों को जितने भी लोग रहते हैं, सदस्य रहते हैं, सभी अध्यात्म उन्नति करते हैं। जिस घर में वास्तु ठीक हो वह घर हमेशा अन्न धन से भरा रहता है। उस घर में किसी भी वस्तु का, किसी भी पदार्थ का अभाव नहीं होता। आप सभी दर्शकों को इस प्रकार इसलिए अच्छे से जानकारी बता रहे हैं ताकि आप सभी दर्शकों का आध्यात्म उन्नति हो। ये सारी चीज खरीद करके जरूर लाइए। हो सके तो भगवान कुबेर जी हैं, हो सके तो मां लक्ष्मी हैं। आप इनके मूर्ति खरीद नहीं पाते तो इनके फोटो घर में खरीद करके लाकर के धनतेरस या दीपावली के दिन बस पूजा कर सकते हैं। तभी आपको उतना ही लाभ मिलेंगे जितना पिरामिड, कछुआ या फिर मेंढक की मूर्ति रखने से मिलता है। और सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा, इस दिन औषधि जरूर ले आना। औषधि में जैसे कि मैं बच बता चुका हूं, हो सके तो सर्व जो औषधि आती है यह भी घर में ला सकते हैं। शंकर जटा लाकर के रखने से आपके घर को रोगों से बचाते हैं, दोषों से बचाते हैं। घर में झाड़ू खरीद करके लाने से इसे लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। घर में अन्न धन की कमी नहीं होने देती। तो आशा करता हूं कि छोटे से जानकारी आपके जीवन में कल्याणकारी साबित जरूर होंगे, मंगलमय साबित जरूर होंगे। आज की जानकारी यहीं पर समाप्त करता हूं। दर्शकों, यह जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और इस जानकारी को अपने तक सीमित मत रखना। कमेंट बॉक्स में अभी तक जय माता लक्ष्मी नहीं लिखें तो जय माता लक्ष्मी लिख देना। वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।